इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Deksel Nano 60000 IU syrup vitamin D तीन से समृद्ध एक विटामिन पूरक है, जो विटामिन डी की कमी को प्रबंधित करने में मदद करता है। इसमें सक्रिय घटक के रूप में कोलेकैल्सिफेरॉल होता है। स्वस्थ हड्डियों और दांतों का समर्थन करने के अलावा सिरप की विटामिन डी सामग्री कोशिका वृद्धि, प्रतिरक्षा और न्यूरोमस्कुलर कार्यों को मजबूत करने और फ्रैक्चर, मांसपेशियों में दर्द और कठोरता और रिकेट्स जैसी बीमारियों के जोखिम को कम करने में मदद करती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये सिर्फ विटामिन डी की कमी को पूरा करने में मदद करता है और कई आवश्यक स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। दो, स्वस्थ हड्डियों के निर्माण और रखरखाव के लिए विटामिन डी की आवश्यकता होती है। तीन, सिर्फ शरीर को खाद्य पदार्थों और पूरक पदार्थों में पाए जाने वाले अधिक कैल्शियम को अवशोषित करने में मदद करता है। चार, कैल्शियम के साथ विटामिन डी का उपयोग हड्डियों के नुकसान यानी ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने के लिए किया जाता है। पाँच, नियमित सेवन से कैल्शियम के नियमित स्तर और हड्डियों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए किडनी से संबंधित चिंताओं से जुड़े जोखिम को प्रबंधित करने में मदद मिलती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।